हारत माता की जय जय खारत माता की जय जय खारत माता की जय साथ्यों आपका ये होसला आपका शावरिय और माभारती के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुल्निया है आपकी जीवर्ता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्थितियों में जिस उंचाई पर आप माभारती की ढाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे पिश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उंचाई से भी उंचा है जहां आप तैनाथ है आपका अंडिश्चा है उस गाती से भी सक्त है जिसको रोज आप अपने कदों से नापते आपकी भुजाएं उन चट्टानों जैसी मजबूत है जो आपके इर्दगिर्द खड़ी है आपकी इच्छाशक्ती आजपास के परवतों जितनी अटल है आज आपके बीच आकर मैं इसे महसूस कर रहा साथशाथ अपनी आँखों से इसे देख रहा साथियों जब देश की रख्षा आपके हाथों में है आपके मजबूत इरादों में है तो एक अटूट विश्वास है जर मुझे नहीं पूरे देश को अटूट विश्वास है और देश निश्चिन्द भी है आप जब सरहक पर डटे हैं तो यही बात पंतेख देश्वासी को देश के लिए दिमरात काम करने के लिए प्रेवित करती है आत्म दिर भर भारत का संकल्प आप लोगों के कारण आपके त्याग परिदान पुरसाद के कारण और मजबुद होता है और अभी जो आपने और आपके साथियों ने बीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में ये संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला फोजियों को भी देख रहा हूँ युद्ध के मैदान में सीमा पर ये दर्श अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जय बोल कलम आज उनकी जय बोल तो मैं आज अपनी बाणी से आपकी जय बोलता हूँ आपका अभिननन करता हूँ में गलवान गहाटी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनः स्रद्धाजली अर्पित करता हूँ इनमें पूरत से पस्चिन से उत्तर से दक्षिन से देश के हर कोने के बीर अपना शौर्य दिखाते थे उनके प्राकरम उनके सिहनात से धर्ती अब भी उनका जयकारा कर रही है आज हर देशवाजी का सीर आपके सामने अपने देश के भी सेनिकों के सामने आदर पुर्वक नतमस्तक होकर के नमन खरता है आज हर भारतिय की छाती आपकी बीरता और प्राकरम से फुली हुई है साथ्यों सिंदू के आशिजवाद से ये धर्ती पुन्य हुई है बीर सपुतों के शवरी और प्राकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुई है लेख लद्दाव से लेकर करगील और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली चोटियां से लेकर गलवान गाटी के ठंडे पानी की धारा तक हर जोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंगर पत्थर भारतिय सैनिकों के पराकरम की गवाही देते हैं फोटिन कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है तुर्या ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथा है गर्डर में गुंज रही है और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर वोई देखी है और आपकी फ्यूरी भी साथियों लद्दा का तो ये पूरा हिस्सा ये भारत का मस्तक है 130 करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है ये भूमी भारत के लिए सर्वस्व त्याग करने के लिए हमेशा तयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्ती है इस धर्ती ने कुशत पकुला रिंपोंचे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है ये रिंपोंचे जी ही उनी के पैरन जिनोंने दुश्वन के नाबाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिंपोंचे के गुवाई में यहां अलगाव पंदा करने की हर साजीश को लद्दाग के राष्ट भक्त जन्ता ने नाकाम किया ये उनी के प्रेरक प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाग स्काउट नाम से इन्फंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लद्दाग के लोग हर स्थर पर चाहे वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तक लेहो राष्ट को ससक्त करने के लिए अद्भूत योगलान दे रहे साथियों हमार यहां कहां जाता है खडगेन आक्रम्य बंजीत है खडगेन आक्रम्य बुन्जीत है वीर भोग्या वसुंद्रा यानी वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्रु भूमी की रख्षा करते है यह धर्ती वीर भोग्या है वीरों के लिए है इसकी रख्षा सुरख्षा को हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमाले जितना ही उंचा है यह सामर्थ और यह संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर यह साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्षों से अनेतों आकरांताओं के हम लोग को अत्याचारों का मुहतोर जवाब दिया है हम और यह हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसूरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को व्यादर्श्मान करके चलते हैं इसी प्रेणा से हर आकर्मन के बात भारत और ससक्तव करूब्रा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई स्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता है वीरता ही शांती की पूर्वशर्ट होती है भारत आज जल थल नग और अंत्रीक्स तक अगर अपनी ताकक बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्ष्य मानव कल्याण ही है भारत आज आदुनिक अस्त्र सस्त्र का निर्वार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफास्त्र का निर्मान तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्वयुद्ध को अगर हम याद करें विश्वयुद्ध हो या पिर शांती की बात जब भी ज़रुद्ध पड़ी है विश्वने हमारे भीनों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानवता की इंसानियोत की हुमेनिटी की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की इस मही महान संस्कृति को सापिट करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संत तिर्वल्वर्जी ने सैंक्लो वर्ष कुर्व कहा था मारा मानं मांड़ वड़ी चेलव तेकुम येना नानगे येमं पड़ाई कह यानि शौर्य सम्मान मर्यादापुन ब्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गूं किसी भी देश की सेना का प्रतिम्ब होते हैं भारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारवाद का यूग समयात हो चुका है ये यूग विकासवाद का है तेजी से बदलते हुए समय में विकासवाद ही प्रासंगिक है विकासवाद के लिए ही आउसर है और विकासवाद ही वविश्य का आधार भी है बीती शतारवद्यों ने विस्तारवद्यों में विस्तारवाद ने ही मानवता का सबसे ज़्यादा हित किया मानवता को विनास करने का व्यास किया विस्तारवाद की जीत जब किसी पर सवार हो हुए है उसने हमेशा विश्व शांती के सामने खत्रा पैदा किया और साथ्यों ये न भुले इत्यास गवा है कि ऐसी ताकते मिद गई है या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभाव रहा है और इसी अनुभाव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तारवाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व विकास वाद को समर्पीत है और विकास की खुली स्पर्धाता स्वाधत कर रहा है साथियों जब जब मैं रास्त रक्षा से जुड़े किसी नीड़े के बारे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ जब भी मैं रास्त रक्षा के विशे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता जब मैं दो माताओं का स्मरण चलता हूँ पहली हम सभी की भारत माता और दूसरी वेवीर माताएं दूसरी विवीर माताएं जिनोंने आप जैसे प्रमाग पराक्रमी योद्धाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का स्मरण करता हूँ मेरे नेरे की कसोटी यही है इसी कसोटी पर चलते हुए आपके सम्मान आपके परिवार के सम्मान और भारत माता की सुरक्षा को देश सर्वोच प्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आदुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ध्यान देते रहे हैं अब देश में बॉर्डर इंफास्रेक्टर पर खर्च करीब करीब तीन गुनात कर दिया गया आजा है इससे बॉर्डर इरिया बॉर्डर इरिया डेवलप्पेंट और सीमा पर सड़के पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाग ये भी हुआ है कि अब आग कि तक सामान भी कम समय में पहुंचता है साथियों सेनाओं में बहतर समन्वाई के लिए लबने समय से जिसकी आशा थी वो चीफ अब डिफेंस स्टाप के पत का गठन करने की बात हो या फिर नेशनल वार मेमोरियल का निर्वान वन रैंक वन पेंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरे से लेकर सिख्षा तक की सही व्यवस्ता के लिए लगातार काम देश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनिकों को मजबूत कर रहा है साथियों भगवान गौतम बुन्त ने कहा है साहस का सम्मंद प्रतिबद्धता से हैं कन्विक्शन से हैं साहस करुणा है साहस कम्पेशन है साहस वो है जो हमें निर्भीक और अडिक होकर सत्त के में प्रक्ष में खड़े होना सिखाएं साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों पेश के वीर सपूतों ने गलवान गाटी में जो अदम्य साहस दिखाया वो पराक्रम की पराकाश्टा है देश को आप पर करव है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे हमारे आइटी बीपी के जमान हो बीएसेट के साथी हो हमारे बियारों और दूसरे संग्षणों के जमान हो मुश्किन हालात में काम कर रहे हैं इंजीनियर हो समीक हो आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिला कर मा भारती की रक्षा के लिए मा भारती की सेवा में समर्पित है आज आप सभी की महनत से देश अनेक आपदाओं से एक साथ और पूरी जड़ता से लड़ रहा है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्राप्त करते रहे हैं विजय प्राप्त करते रहेंगे जिस भारत के सामने और हम समने जिस भारत के सपने को लेकर और विशेश रुप से आप सम शरहत पर देश की रक्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपनों का भारत बनाने के लिए 130 करोर देश वासी भी पीछे नहीं रहेंगे कि मैं आज आपको विजवाद दिलाने आया हूँ हम एक ससत और आत्मंदिर भर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जम मिलती हैं तो आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब भी और ताकतवर हो जाता है मैं फिर एक बार आप सभी का रवे से बहुत पर अभिननर करता हूं बहुत पर धनिवाद करता हूं मेरे साथ पूरी ताकत से बहुलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 मुझा झाल झाल